तो ना कमरा बंद करके देखना। तो दोस्तों बक सप्लाई और बक से ऊपर बताऊंगा, इस पावर वाला हूं पावर सिक्स थ्री टू एट पुराना सर्किट है पर नए दौर में समझना जरूरी है, क्योंकि अगर ये नहीं समझे ना सर तो नए सर्किट को क्या समझोगे, समझ में आ रहा है? तो ये
हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद की। जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुर्रत।
सो हमारी यूट्यूब फैमिली कैसे हैं यार? अच्छे होंगे, अच्छे ही हो रहते हैं आप लोग, कभी बुरे होते नहीं हो यार। क्या है, बुरे तो हम लोग हैं भाई, ना लाइक करते हो ना कमेंट करते हो, देखते हो और चले जाते हो। ऐसा मत करो यार, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूँ पावर सिक्स थ्री टू एट पुराना सर्किट है पर नए दौर में समझना जरूरी है, क्योंकि अगर ये नहीं समझे ना सर तो नए सर्किट को क्या समझोगे, समझ में आ रहा है? तो ये जो है ना, ये बिल्कुल खुफिया वीडियो है और इसको है ना कमरा बंद करके देखना। तो दोस्तों बक सप्लाई और बक से ऊपर बताऊंगा इस पावर के अंदर सिक्स थ्री टू एट को खोल दूंगा, इस दुनिया के सामने ओपन कर दूंगा। लो भैया, और जितना सीखना है उतना सीख लो, क्योंकि भैया हम तो इससे ऊपर देंगे जब भी, भी हमसे मिलोगे यार, हमारे पास आओगे, समझ रहे हो? तो आप बात करते हैं six three two eight two eight V को एक्सप्लेन करते हैं और जल्दी ना टाइम वेस्ट करते हैं, ना ही वेस्ट होने देंगे, ना ही करेंगे। सो यहाँ पर पुराने मॉडल का है जिसमें आप देख रहे होंगे एक सीपीयू होगा, एक एमएमसी, एक एमएमसीपी होगा, रैम प्लस एमएमसी है आपका पावर, या आपके नेटवर्क सेक्शन है और ये आपका पीएफओ। सो ये सारी आईसी हैं। एक वीडियो में आईसी पर जरूर बनाऊंगा। तो दोस्तों आइए बात करते हैं कॉयलों की कि बेसिकली इसमें कितने कॉयल है। तो नोटिस कीजिएगा, मैं थोड़ा सा यहाँ पर आपको दिखाना चाहूँगा। तो अगर मैं इसमें नंबर गिनूं, ध्यान रखना मैं नंबर गिन रहा हूँ कि कितने कॉयल हैं, तो एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो आप ध्यान दीजिएगा टोटल पांच कॉयल है। कितनी कॉयल है? टोटल पांच कॉयल है। और अगर हम पांच कॉयलों की बात करेंगे तो दोस्तों, अगर हम पांच कॉयलों की बात करेंगे तो आइए इन पांच कॉयलों को समझते हैं कि ये कॉयलें क्या क्या काम कर रही हैं और यहाँ पर हमें क्या क्या चेक करना है। यही हमारा मेन लॉजिक है, क्योंकि अगर हम अपनी बूट सीक्वेंस को समझ गए ना तो हम कुछ भी कर सकते हैं अपने फ़ोन में। और इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ समझाऊंगा। नोटिस नोटिस कीजिएगा, सबसे पहला कॉयल अगर मैं बात करूं, जैसे मैं इसको क्लिक करता हूं तो यहां पर एक कॉयल आ जाती है। सो वी एस वाई स्विचिंग, ये आपकी बी आपकी V P H V S Y S MediaTek में मतलब वी पी एच लाइन की स्विचिंग कॉयल है। सो आप नोटिस कीजिएगा दोस्तों, तो इस कॉयल पर आपको जो मिलने वाला है दोनों ओर चार वोल्टेज मिलने वाला है। कितना वोल्टेज मिलने वाला है? चार वोल्टेज। यहाँ पर भी चार और यहाँ पर भी चार। और अगर आप चार्जर लगाएंगे तो इसकी स्विचिंग वोल्टेज 2.9 टू 3 पॉइंट आपकी 6 के बीच में हो सकती है। 2.9 से 3.6 के बीच में आपकी यहाँ पे स्विचिंग वोल्टेज हो सकते हैं। तो अब मैं यहाँ पे बात करता हूँ, तो ये कॉइल हो गया डन।
अब अगला कॉइल की हम बात करेंगे, नोटिस करो यहाँ पर जैसे मैं इसके अगले कॉइल में टच करता हूँ एल फोर जीरो फोर, सो यहाँ पर लिखा है कोड, तो कोड की स्विचिंग, तो मतलब आप यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो मुझे यहाँ पर कितने वोल्ट मिलेंगे कोड की स्विचिंग के लिए, तो कोड की स्विचिंग के लिए मुझे जो कि यहाँ पे पॉइंट फोर सेवन माइक्रो हेनरी का कॉइल लगा हुआ है, तो मतलब यहाँ पे मुझे पॉइंट एट, पॉइंट नाइन इस तरह के वोल्टेज देखने को मिलेंगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। आप देखो तो यहाँ पर चार वोल्टेज, यहाँ पे पॉइंट एट, पॉइंट नाइन वोल्टेज, ठीक है। सो ये दो हो गए। अब बात करते हैं तीन अगले की, तो आइए अगले की बात करते हैं और एक बार सारे समझ लेते हैं, फिर मैं आपको एक बार बताता हूँ। सो दोस्तों अगला जो कॉइल है नोटिस कीजिएगा एल फोर जीरो सिक्स यहाँ पर, और एल फोर जीरो सिक्स अगर वैसा नहीं आ रहा है तो हम इसको इस तरीके से सर्च कर लेंगे L, L four zero six. So हमारा एल फोर जीरो सिक्स जो कॉइल है, ये देखिए जो हमारा एल फोर जीरो सिक्स कॉइल है वो अगर मैं सर्च करूं यहाँ पर, ये फोर जीरो टू थ्री फोर आपका फाइव, चलिए एल जीरो फाइव पे चले आते हैं। ये वी एल टी ई का कॉइल है, मतलब मॉडम का कॉइल है दोस्तों। यहाँ पर भी आपको पॉइंट एट वोल्टेज आने चाहिए, ये वी एल टी ई का कॉइल है। और एल जीरो फोर टू की बात करेंगे, ये वी पी ए स्विचिंग का कॉइल है, मतलब आपके नेटवर्क के पी एफ ओ का कॉइल है। सो वी पी ए यहाँ पर आपको पता ही है, वोल्टेज फॉर पावर एम्पलीफायर, ये आपका नेटवर्क सेक्शन में जाता है। अगर आप इसको टिक करेंगे तो देखिए आर एफ सेक्शन पे आ गया है, और देखिए डी पी एक्स यहाँ पे बी पी ए और एक कॉइल के थ्रू इस आई सी के अंदर ये एंटर होगा। ये देखिए इस आईसी के अंदर ये एंटर हो रहा है, आप देख सकते हैं। तो सीधे पीएफओ के अंदर ये कॉइल जा रहा है। और जो फोर जीरो सिक्स है, अगर मैं फोर जीरो सिक्स को यहाँ लिख के चेक करूँ एल फोर जीरो सिक्स और अब एंटर करूँ और देखूँ कि मेरा ये कॉइल, तो देखिए ये कॉइल अनआइडेंटिफाई है। सो चलिए बात करते हैं यहाँ पर कितने कॉइल यहाँ पर इन्होंने दिए हुए हैं और टोटल किस तरीके से इन्होंने अपनी पावर को समझाया है। आइए मैं इसी को समझाता हूँ। सो नोटिस कीजिएगा, सबसे पहले यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, पहले इसको समझ लेते हैं। आप यहाँ पर एल टी मतलब यहाँ पर अगर हम बात करेंगे, यहाँ पर हम बात करें मॉडम की लाइन है जो हमको यहाँ पर पॉइंट एट वोल्टेज देखेंगे चार्जर लगाकर, क्योंकि ये हमारे को मीडियाटेक में बनेगी। और अगर हम बात करेंगे ये कोड की लाइन है, यहाँ पर भी पॉइंट एट वोल्टेज मिलेंगे जो कि चार्जर लगाकर मिलेंगे। और यहाँ पर हमारा वी एस वाई एस मतलब ये स्विचिंग की लाइन है, यहाँ पर हमें थ्री पॉइंट वन वोल्टेज मिलेंगे। मैक्सिमम आपको थ्री पॉइंट सेवन और फोर पॉइंट टू भी मिल सकते हैं, ध्यान रखना, क्योंकि वी एस वाई एस स्विचिंग की लाइन है, ठीक है। तो ये तीनों कॉइलों पे हमें ये मिलना चाहिए। अब उसके बाद में हम कॉइल देखेंगे तो एक हो गया वीपीए का कॉइल, आप नोटिस करो दोस्तों यहाँ पर, सो ये हमारा वीपीए का कॉइल है और यहाँ पर भी हमको जो वोल्टेज मिलेंगे वो फ्लक्चुएट करेंगे पॉइंट एट टू। अब जितना भी वोल्टेज ये फ्लक्चुएट करे, सो ये आपको मैं और आगे बताऊंगा कि एक्चुअल में कितना वोल्टेज ये जाता है, ठीक है। फिलहाल ये आपको पॉइंट एट से आगे थोड़ा और अपडेट को ज़्यादा वोल्टेज मिलेंगे, क्योंकि वीपीए पावर की आपके पीएफओ की रिक्वायरमेंट के हिसाब से वोल्टेज आता है।
अब बात करते हैं, ये हो गया कॉइल। अब दोस्तों बात करते हैं इसके LDO सेक्शन का। तो ये जितने भी इसके LDO हैं, जिसको हम लो ड्रॉप आउट बोलते हैं, और ये हमारा पावर बनाता है, तो ये पावर हमारा हर एक को, देखो सिम को दे रहा है, RTX को दे रहा है, ये हमारे CXO लाइन को दे रहा है। CXO लाइन बहुत इंपॉर्टेंट होती है PMO की, क्योंकि अगर ये लाइन काम नहीं करेगी तो आपका फ़ोन डेड हो जाएगा। और VCN मतलब हमारा, अगर हम अब बात करें, हमारा वाईफाई सेक्शंस को दे रहा है, VIO हो गया, और देखिए VIO यहाँ से निकल रहा है, और VMC है, बहुत सारे अलग अलग वोल्टेज है, कैमरा की लाइनों के लिए निकल रहा है, रैम की लाइनों के लिए यहाँ से वोल्टेज निकल रहा है। सो ये अलग अलग जो वोल्टेज निकल रहे हैं, इन सब का जो इनपुट लाइन है, आइए इनका इनपुट लाइन बात करते हैं। तो इनका इनपुट लाइन आपका बी बैट है। अब देखो यहाँ पर जीरो ओम्स का रजिस्टर है वन, वन आर का। सो जनरली बहुत सारे लोग वन जीरो ओम्स के रजिस्टर को आपको कहेंगे कि आप जंपर मार लो, पर भैया नॉन टेक्निकल लोग ही नॉन टेक्निकल बातें करेंगे। मैं यही कहूँगा कि टेक्निकली आप इस पर कभी भी जंपर मत मारिए, हमेशा इसको आप रजिस्टर लगाइए, जीरो ओम्स पर जीरो ओम्स का लगाइए। अगर जंपर ही मारना होता तो कंपनी बेवकूफ़ नहीं है जो जीरो ओम्स के रजिस्टर को जंपर ही मार के भेज देती, फिर क्या ही बात है। सो, अगर मैं बात करूं तो ये L D O one, L D O two, L D O three, L D O four, इन सब का जो इनपुट है वो बी बैट है। और आप देखिए यहाँ से LDO के आउटपुट बन रहे हैं वन टू थ्री, देखिए यहाँ पर सबसे वन टू थ्री नोट कीजिएगा। और अब यहाँ पे बात करेंगे, देखिए DVD मतलब जिसको हम डिजिटल वोल्टेज ड्रेन ड्रेन या फिर हम कुछ भी बुला सकते हैं, आपकी आप अपना कुछ भी इसको बोल सकते हैं। IO 1.8 वोल्टेज, ये भी इसका VIO, देखो इसको जो इनपुट दे रहा है वो ये VIO दे रहा है, पावर से घूम कर वापस पावर में आ रहा है, क्योंकि पावर अपना LDO VIO इसी लाइन से साथ इनपुट के साथ बना चुका है। और अब उसके बात करेंगे, ये देखिए ये हमारे सारे कोर डिवीजन है। यहाँ पे बात करें हमारे बक लाइन है, जिसमें अब हम बात करें यहाँ पर हमारा ये वी प्रोसेसर हो गया। अब वी प्रोसेसर ऑब्वियस है, जो कॉल हमसे बच गया था वो वी प्रोसेसर का लाइन है, जो कि स्कीमेटिक अपना एरर की वजह से शो नहीं कर रहा है, क्योंकि उसने उसको हाइड कर लिया है। आप नोटिस करो कहीं ना कहीं आप ऊपर ये देखो ये कटा हुआ सा दिखाई दे रहा है। सो रीज़न है कि यहाँ पर वो छपा नहीं होगा या जो भी है इसका एरर, तो हमने वो एरर निकाल दिया है। अब आपको अगर मैं बात करूं यहाँ पर बेसिकली कितने आपको कॉइल यहाँ पर मिल रहे हैं, कितने आपको वोल्टेज यहाँ पर मिल रहे हैं, तो आइए सारे वोल्टेज मैं यहाँ पर लिख देता हूँ ताकि आपको आसानी हो जाए और आप इसको नोट कर सकें। ठीक है, इस वीडियो का यही उद्देश्य है। तो ये कॉइल आपका वी एस वाई एस मतलब आपकी वही चार वोल्टेज की स्विचिंग, ठीक है, यहाँ चार वोल्टेज अप्रॉक्स। ये कॉइल अगर मैं बात करूं जो हमारा लगा था एल फोर जीरो फोर और एल फोर जीरो फोर जो लगा था, तो थोड़ा सा मैं इसको इधर लेना चाहूँगा, हाँ ठीक है, अब मेरे लिए काफ़ी आसान है, तो नोटिस कीजिए। तो फिर से लेता हूँ मैं, तो यहाँ पर वी एस वाई एस चार वोल्टेज स्विचिंग, ठीक है। और एल फोर जीरो फोर की अगर मैं बात करूंगा तो ये मेरी कोर वोल्टेज है पॉइंट एट, क्योंकि ये मेरे कोर के वोल्टेज है। कोर मतलब जैसे हमारा प्रोसेसर होता है, उस प्रोसेसर को अपने हाथ पैर चलाने के लिए वोल्टेज चाहिए, तो ये मेन कोर वोल्टेज है। फोर जीरो फोर जीरो सिक्स जो कि हिडन हो गया था, ये मेरा वी प्रोसेसर की लाइन है, इसको भी पॉइंट एट वोल्टेज यहाँ पर मिलना चाहिए, नहीं मिले तो ये सेट डेड है, लो लो बूटिंग कहेंगे हम इसको। और एल जीरो फोर जीरो फाइव और फोर जीरो फाइव की अगर मैं बात करूंगा तो ये एल टी ई मतलब ये मॉडम का कॉयल है, यहाँ पर भी आपको पॉइंट एट पॉइंट नाइन वोल्टेज देखने को मिलेंगे, ठीक है। मॉडम का कॉयल आपको पता ही होगा क्या करता है, नहीं पता तो कमेंट कीजिएगा, वीडियो बनाऊंगा। और फोर जीरो टू की हम बात करेंगे तो ये वी पी ए का कॉयल है, तो यहाँ पर भी आपको जो वोल्टेज मिलेंगे ये फॉर नेटवर्क सेक्शन के लिए मिलेंगे। सो आप देखिए पावर आईसी ये आपका सिक्स थ्री टू एट वी या ई या जो भी आपका आईसी हो, तो ये आपका पावर हमेशा इस तरह से ही अपना बूट सीक्वेंस करता है। अब इसी तरीके से इसमें से यही, क्योंकि इसके अंदर है ना दोस्तों हायर एलडीओ लोअर एलडीओ नहीं होते हैं। आप नोटिस करो ना, ये हायर एलडीओ बना रहा है ना लोअर, क्योंकि इसमें जो हायर एलडीओ का काम है वो बी बैट खुद कर रहा है। सो अब अगर मैं यहाँ पर बताऊँ, जैसे कि मैंने आपको बोला ना, यहाँ पर नोटिस करो ये बी बैट इनपुट हो रहा है, ये तो प्रोसेसर की लाइन है, और जो एलडीओ की लाइन है ये देखिए एलडीओ की लाइन है, ये देखो ये सारे एलडीओ की लाइन है, इसके लिए जो इनपुट हो रहा है ना वो बी बैट खुद हो रहा है। तो इसलिए ये जो पुराने सर्किट होते थे, पर अभी के नए सर्किट में हायर एलडीओ और लोअर एलडीओ भी आ चुके हैं। तो कैसा लगा ये सर्किट का नॉलेज मुझे बताएगा जरूर, क्योंकि मुझे इसके ऊपर भी कहीं बहुत कुछ आपको समझाना है और आपको ये चीज़ बतानी है कि भैया आपका पावर बूट सीक्वेंस क्यों होता है। आप मुझसे पूछ रहे होंगे कि सर आप इतने पुराने मॉडल का क्यों बता रहे हैं, आप कोई नए मॉडल का क्यों नहीं बताते? क्योंकि भैया मेरे शुरुआत तो पुराने से ही करनी है, चैनल पे ये सारी जानकारी होगी तो जाके मैं बताऊंगा कि भैया वो देखना है तो वो देख लो, ये देखना है तो वो देख लो। तो मैं बना रहा हूँ एक बेस ताकि आपको यहाँ पे मिले। अब मुझे यहाँ पर डालनी हर एक आईसी का एक बूट सर्किट। सो नोटिस करना, मुझे यहाँ पर तीन पावर का भी डालूंगा, चार पावर का डालूंगा, और वर्ल्ड में मैं सबसे पहला यूट्यूबर बनना चाहता हूँ जो यहाँ पर वो लेटेस्ट लेटेस्ट सर्किट डाले, जिन्होंने आज तक कभी ना समझाया ना डाला है, पर मैं डालूंगा तुम्हारे लिए एकदम फ्री। सो इसलिए जुड़े रहना। Thank you very much and keep liking me. Thank you.